मेरे चांद जैसे चेहरे का राज है उसका कम्प्लीट केर मगर आपने कभी ही सोचा है कि हमारा एल्बोस की तरफ सिर्फ तभी ध्यान जाता है जब वो बिल्कुल डाय हो चुकी होती है बेचारी एल्बोस आईए आज में आपको जाय और फ्रेकी एल्बोस को ठीक करने का राज बताती है पहले तो एल्बोस को वेट टिशू से साफ कर लिए जब एल्बोस मॉइस्ट हो जाए तो आप इस पर ओलिव ओल लगाईए ओलिवोय इसे स्किन काफी सॉफ्ट हो जाती है और ड्राय एल्बोस को भी काफी फायदा होता है रात को सोरे से पहले भी आप एल्बोस पर ओलिवोय लगा सकते है बस आज एक के बाद आप एक नया सॉक्स का पैर लिजिए और उसे आगे से काट दीजिए काटने के बाद आप इसे एक लॉंग लब की तरह हाथ में पहले जिए अगर आपनी चूरिया वैंगल पैना है तो उसको निकाल दीजिए ताक कि आप कमफरेबल हो जाएं इसे अच्छे से पहनने के बाद आप अपनी अलबोस को कवर कर लिजिए ऐसा करने के बाद आप घर का बागी काम भी कर सकते हैं और आराम से सो भी सकते हैं थोड़ी दिर के बाद आप इस सौक्स को अपने हाथों से निकाल कर दोबारा वेट टीशिय से अपनी अलबोस को साफ कर लिजिए ऐसे एक हफ्ती तक लगतार करने से आपकी द्राय और फ्लेकी अलबोस बिलकुल ठीक हो जाएंगी और आप कर स्लीस या पर टीशियर्स पहनते हुए भी घबराएंगे नहीं और आपके चांद जैसे चहरी के तरह आपके अलबोस भी शाइन करेंगे और प्हुच करेंद बेस्टे झाल